और नितीश कुमार को क्यों फेवी कॉल का ब्रैंड अम्बेसडर बनना चाहिए ये हम नहीं उनके पुराने सपैसलार प्रशांत किशोर बता रहे हैं आये आप भी प्रशांत किशोर की नितीश को लेकर जो सला है उसे देखिए नितिश कुमार और प्रिशांत किशोर प्रिशांत 2015 के चुनौव में नितिश के रणनीतिकार बने तो कुमार साहब ने उनकी राजनीती में एंट्री कराकर रिटन गिफ्ट दिया और तो और पार्टी का उपाध्यक्ष तक बना डाला लेकिन राजनीती में कहां कोई किसी का हुआ है अब देखिये ना अपने राजनीती गुरू के लिए प्रशान्द वावू क्या फर्मा रहे हैं कि फेवी कॉल वालों को एक कबरान अमबेजडर और नितिश कुमार को बना लेना चाहिए इससे बेहतर कोई उपाय नहीं है अपना पुर्शी पर फेवी को लगा कर चिपके हुए है जिसको उलटना है पलटना है जो भी करना है अभी एक महिना पहले तक मोदी जी के सामने 90 डिगरी पर जुपके प्रणाम करने वाला आदमी अरे भाई कौन रोका है आप दोनों ही जो मर्जी है किजिए और कहिए बाकी आखरी मर्जी तो 2024 में जनता की होगी